नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत आप सभी का ET NOW Swadesh में। मैं हूँ प्रियंका उपलानंद और मेरे साथ हैं मिहिर भट्ट और डिम्पी कालरा। तो ET NOW Swadesh का आगाज हो गया है। आपकी तरक्की में भागीदारी की बात होगी, आपकी पूंजी और आपके निवेश की बात होगी।
बिल्कुल। आप और साथ ही जो एक सबसे बड़ा मकसद है ET NOW Swadesh का, वो है business की भाषा को सरल बनाना और देश के सभी तबके के जो लोग हैं उनको भारत की प्रगति के साथ जोड़ना। यही हमारा मकसद है। और कल हमने इसका आगाज़ किया था, लेकिन आज से रोज़ाना आप देख पाएंगे ET NOW Swadesh पर निवेश को आसान भाषा में।
बिल्कुल, और एफएनओ के सारे डेटा, मार्केट का सारा एक्शन, सारा टेक्निकल नजरिया डिम्पी।
बिल्कुल, और इसी की हम शुरुआत भी कर रहे हैं आज से ही इसी कार्यक्रम के अंदर। और मिहिर, जैसे आपको पता भी है कि इस समय एक ऐसा समय है कि जब भारत आउट परफॉर्म तो कर ही रहा है, बहुत पैमाने पर आउट परफॉर्म कर रहा है। यही आउट परफॉर्मेंस क्या बाजार में भी रहती है, इस पे बिल्कुल नज़र रहेगी। ये जो तस्वीरें आप देख पा रहे हैं ये भव्य लॉन्च की तस्वीरें हैं जो हमारे ऑफिस के सेलिब्रेशंस आपको दिख रही थी, कल लॉन्चिंग हुई है। और ये मेरे तमाम साथी आपको इस समय स्क्रीन पर दिख रहे होंगे, जिनके चेहरे और जिनकी ऊर्जा से आप, आप भी, आपको घर बैठे ही फील हो रहा होगा कि कितने वो ऊर्जावान है। और यही ऊर्जा हम चाहते हैं कि आपके ट्रेड में भी मिले और आपके बैलेंस शीट्स में भी मिले और आपके अच्छे सौदों में भी मिले। इसी के हम इसी कड़ी को हम शुरू करें तो पहले आज के कुछ एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देख लेते हैं जो बाजार में सब लोग पूछना चाहते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, तो चलिए आज कौन से बड़े सवाल हैं जिन पर हमारी नजर होगी।
प्रियंका?
डाउ और नैस्डैक 300 अंक से ज्यादा टूट गए हैं, कितनी टेंशन है, किस तरह से लेना चाहिए इस पूरी खबर को? चीन ताइवान के बीच तनाव से बाजारों पर दबाव होगा, किस तरह से एशियन मार्केट्स रिएक्ट कर रही हैं, इसका क्या असर होगा? और यूएस में जैसे टेक शेयर टूटे, भारतीय आईटी शेयरों पर क्या दबाव बनेगा? कल हमने देखा कि लगातार आ, कल तमाम टेक्नोलॉजी शेयरों में एक सेल ऑफ देखने को मिला। और एचडीएफसी बैंक के business अपडेट से आगे क्या अच्छी तस्वीर आएगी? और साथ ही एफआईएस की कैश में जो दूसरे दिन खरीदारी देखने को मिली है, तो क्या अब ट्रेंड बदल गया है? ये सारी खबरों पर नजर होगी। तो चलिए सबसे पहले शुरू कर लेते हैं, ये समझने की कोशिश करते हैं कि आज एशियन मार्केट्स दिख कैसे रही हैं। तो अगर हम एशियन मार्केट्स की बात करें तो फिलहाल एसजीएक्स निफ्टी दबाव में दिखाई दे रहा है और निकाई तीन परसेंट की गिरावट के साथ दिखाई दे रहा है। आखिरकार क्या ऐसा हुआ है जिसने इतना बड़ा वेट किया है ग्लोबली मार्केट्स पर? और वही बात करें तो यूएस मार्केट्स में भी एक अच्छा खासा सेल ऑफ कल देखने को मिला। तो क्या क्या वजह है, मिहिर से हम समझ लेते हैं। मिहिर हमारे साथ इंडस्ट्री को, स्टॉक मार्केट को, business इकोनॉमी को, business वर्ल्ड को इतना अच्छा समझते हैं, आपकी डीप रिच नॉलेज हमारे काम आएगी। मिहिर, अमेरिकी बाजार में जो बिकवाली का दबाव है, आप क्या मान रहे हैं? क्या ये यूएस डेट सीलिंग का एक टेंशन है, यूएस बॉन्ड यील्ड है, या फिर कहीं ना कहीं महंगाई की चिंताएं हैं? कैसे हम पूरे सिनेरियो को समझें?
देखिए, आपने ये जो तीनों ही ट्रिगर बताए, ये कहीं ना कहीं आ, मिलकर यूएस मार्केट्स के लिए एक बहुत बड़ा ओवरहैंग क्रिएट कर रहे हैं। कल अब कल एक जो वन ऑफ इवेंट हुआ था कि फेसबुक, व्हाट्सएप और इंस्टा में जो आउटेज हुआ उसके चलते हमने देखा टेक स्टॉक्स पे प्रेशर था, क्योंकि फेसबुक इटसेल्फ पाँच परसेंट नीचे था।
जी।
लेकिन जो इससे ज़्यादा बड़ा इस समय इश्यू है अमेरिकी बाज़ारों के लिए वो ये है कि एक तो बॉन्ड यील्ड जो है वो हल्का होने का नाम नहीं ले रही है, वहाँ से कोई रिलीफ नहीं है। दूसरा, बार बार फेड की तरफ से ये जो बयान आया है उसमें उन्होंने संकेत दिए हैं कि महंगाई की दर जो है वो यूएस में जो उनका कंफर्ट जोन है उससे ऊपर रह सकती है और इसका सीधा असर वहाँ पर बाज़ारों पर देखने को मिल रहा है। लेकिन आपने एशियन मार्केट्स में जो दबाव की बात की उसमें एक देखिए बहुत बड़ा ट्रिगर है जिस पर अभी ज़्यादा चर्चा नहीं हो रही है लेकिन नज़र रखनी पड़ेगी, वो है चीन और ताइवान के बीच। अगर आप देखें तो पिछले एक हफ्ते में तीन ऐसे मौके हैं जब चीन ने, ताइवान का ये दावा है कि चीन ने जो ताइवान का एयर स्पेस है उसका वायोलेशन किया है। एक दिन उन्होंने 28 फाइटर जेट्स भेजे थे, उसके दूसरे दिन 38 भेजे थे और जो आखिरी इंकर्जन हुआ है उसमें छप्पन लड़ाकू जहाज़, हवाई जहाज़ उन्होंने ताइवान के एयर स्पेस में भेजे हैं। तो आप देख सकते हैं एशियन मार्केट्स में हालांकि चीन का बाजार बंद है लेकिन जो बाकी एशियन बाजार है वहां पर नुकसान देखने को मिल रहा है, क्योंकि यूएस जहां से जो सबसे बड़ा ट्रिगर आता है इंटरनेशनल मार्केट्स के लिए वहां पर दबाव, और साथ ही एशिया में चीन की इस समय <laughs> जिस तरह की हरकतें चल रही हैं उससे कोई ख़ास कॉन्फिडेंस बिल्डिंग इस समय इंटरनेशनल मार्केट्स में नहीं हो रहा है। अब इसका सीधा असर जो है वो भारतीय बाज़ारों पर इस तरह से पड़ता है कि कल भी अगर आप देखें तो कल भारतीय बाज़ारों में जो एक रीबाउंड देखने को मिला था इसकी एक बहुत बड़ी वजह ये थी कि एफ I Is और डी I Is दोनों का रुख सही था भारतीय बाज़ारों के लिए, खरीदारी उनकी तरफ से देखने को मिली थी। लेकिन होगा क्या कि क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट्स इस तरह से दबाव में है, ऐसे में भारतीय बाज़ारों की अपसाइड जो है वो थोड़ी सी सीमित हो जाएगी, थोड़ी सी कैप्ड हो जाएगी और हो सकता है बाजार दायरे में रहने की कोशिश करे। मुझे उल्टा ये लगता है कि अगर बाजार दायरे में रहता है तो ये भारतीय बाजारों के लिए कुछ बहुत बुरा नहीं है, क्योंकि अगर डाउन साइड बहुत ज़्यादा ओपन नहीं होती है तो एटलीस्ट वो जो नेगेटिव बायस है या फिर bears जो है वो हावी नहीं हो पाएंगे बाजार पर, और ये एक अच्छा संकेत भारतीय बाजारों के लिए मिल सकता है। आप देख सकते हैं स्क्रीन पर एफ I S और डी I S दोनों की तरफ से कैश में खरीदारी हुई है, लेकिन डिम्पी जो डेरिवेटिव्स के ट्रेड है और उसका जो डेटा है उस पर अगर हम नजर रखें तो हो सकता है कि थोड़ा सा सावधानी बरतने का समय है भारतीय बाजारों की।
बिल्कुल मिहिर, है सावधानी, क्योंकि दो इंपॉर्टेंट मैं लेवल्स आपके स्क्रीन पे भी रखूंगा और आप जरा देखेंगे भी। पहले तो मैं जरा निफ्टी पे आता हूँ। एक तो औसतन रोल ओवर से इस बार हमारा रोल ओवर कम हुआ था अक्टूबर के अंदर, करीब 84 परसेंट का रोल ओवर होता है एवरेज, तीन महीने की एवरेज थी। इस बार 81 परसेंट के रोल ओवर के साथ हम निफ्टी में आए हैं। ये तो पहला ही ट्रिगर था कि यहाँ पे निफ्टी के अपर साइड शायद कहीं ना कहीं कैप हो जाएगी, ग्लोबल मार्केट्स परेशान करेंगी। दूसरा इंपॉर्टेंट आंकड़ा है कि जो निफ्टी के अंदर फ्रेश बिकवाली हो रही है, हालांकि बिल्डअप बहुत ज़्यादा नहीं है, करीब एक परसेंट के ओपन इंटरेस्ट के साथ ही शॉर्ट्स हो रही हैं, यानी कि शॉर्ट्स खोले तो जा रहे हैं लेकिन वो इंट्राडे पाइलअप खत्म भी किया जा रहा है, इसको कैरी फॉरवर्ड बड़े शॉर्ट्स को ओपन इंटरेस्ट में नहीं रखा जा रहा। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसलिए आप देखते भी होंगे जब जब बाजार थोड़ा भी गिरता है तो पुल बैक की टेंडेंसी में आ रहा है, क्योंकि बिल्डअप स्ट्रांग नहीं है।
तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है वी वैम्प. अगर आप एक बहुत रिस्क इंडिकेटर्स देखते हैं जो आजकल बहुत सारे टेक्निकल एनालिस्ट इस्तेमाल करते हैं, उसको कहते हैं weighted average price, volume weighted average price, और वो सत्रह हज़ार छह सौ बयासी का, और हमारी कल की क्लोजिंग सत्रह हज़ार छह सौ बयासी के ऊपर की है, जो कि सात सौ दस अभी आप स्पॉट पे देख पा रहे हैं। इसलिए वैसे कोई खास बड़ी डैमेज नहीं है स्ट्रक्चरली, हाँ, लेकिन अभी थोड़ा बाजार को निफ्टी के तौर पर मेहनत करनी पड़ेगी। मीर, मैं जरा बैंक निफ्टी का डाटा आपको बता देता हूँ, बस यहीं से मेरा कंप्लीट हो जाएगा। बैंक निफ्टी में जो प्रॉब्लम है ना वो अनवाइंडिंग की ज्यादा है, क्योंकि बैंक निफ्टी का जो कंपोनेंट है सिर्फ 11 शेयर का है, निफ्टी के अंदर 50 शेयर है। एक दिन आईटी चलेगा, दूसरे दिन ऑटो चल जाता है, तो कहीं ना कहीं बैलेंसिंग हो रही है। लेकिन प्रॉब्लम आ रही है बैंक निफ्टी में क्योंकि 11 शेयर्स का इंडेक्स है। एक और चीज है, इसके अंदर जो ओपन इंटरेस्ट है वो माइनस सेवन परसेंट हुआ है, इसका मतलब अनवाइंडिंग का प्रेशर है। डेलिबरेटली जो पोजीशंस रखी गई हैं बैंक निफ्टी के अंदर वो भी बेची जा रही हैं, ये एक प्रॉब्लम आई है। तीसरा इसका वी वैम्प है वो है सत्रह हजार छह सौ तिरासी और हम बंद हुए हैं सैंतीस हजार छह सौ दो पे। सैंतीस हजार छह सौ तिरासी का इसका वीवैम्प है जो कि इंपॉर्टेंट इंडिकेटर है, उसके नीचे बंद हुआ है। अगर आप कंपैरेटिवली देखेंगे निफ्टी और बैंक निफ्टी को, तो बैंक निफ्टी की पोजीशन थोड़ी सी ज्यादा सीवियर और ज्यादा प्रॉब्लम है। लेकिन एक और ट्रिगर भी है क्योंकि इसके अंदर सात परसेंट का ओपन इंटरेस्ट घटा है मिहिर, और उसके अंदर ओपन इंटरेस्ट कम है जो कि एक, एक फोर्स की तरह काम करता है। जब भी कुछ भी होगा तो बैंक निफ्टी ही ट्रिगर बनेगा आपका, चाहे वो तेजी का बने चाहे वो मंदी का बने, आप जो भी होगा bank Nifty plays the very important role.
ये भी बात सही है। और दूसरा, आ, कल अगर आपने बाज़ार में देखा हो, हालाँकि केमिकल स्टॉक्स में हमने काफ़ी अच्छा रुझान देखा था, लेकिन एक चीज़ हमें भूलनी नहीं चाहिए कि कमोडिटी के प्राइसेस जिस तरह से चल रहे हैं, चाहे वो ब्रेंट क्रूड हो या फिर बाकी जो एनर्जी रिलेटेड जितनी भी असेट क्लासेस हैं उन सबके प्राइसेस जिस तरह से चल रहे हैं, ये और एक ऐसा ट्रिगर है जो भारतीय बाज़ारों के लिए अगर कोई नेगेटिवली इस्तेमाल करना चाहे तो वो कर सकता है। और ट्रेडर की जो साइकोलॉजी होती है वो टिपिकली वैसी ही होती है कि जब स्क्रीन पे लाल दिख रहा होता है तो सारे लाल ट्रिगर ढूंढते हैं, जब हरा दिख रहा होता है तो सारे हरे ट्रिगर ढूंढते हैं।
Yes, yes,
तो उस लिहाज से इस समय अगर देखें तो काफ़ी मिक्स्ड बैग है।
बिल्कुल कश्मकश तो है आपस में।
चलिए, तो यानी ये इन लेवल्स पर लगातार अपने व्यूअर्स को गाइड करते रहेंगे, इंडेक्स पर लेवल्स क्या होने चाहिए इस पर हमारे एक्सपर्ट्स भी राय लेंगे। अब फिलहाल बात कर लेते हैं आज की बिग स्टोरी की। आरबीआई ने श्री इंफ्रा के बोर्ड को सस्पेंड कर दिया है। आरबीआई ने एसआरआई इक्विपमेंट का बोर्ड भी, उसे भी सस्पेंड कर दिया और बैंक ऑफ बड़ौदा के पूर्व सीजीएम रजनीश शर्मा को एडमिनिस्ट्रेटर नियुक्त किया है। सारी जानकारी के साथ हमारे ET NOW Swadesh के संवाददाता अंकुर मिश्रा हमारे साथ बने हुए हैं। अंकुर, मॉर्निंग, पहले तो पूरी खबर समझाएं।
जी हाँ, आरबीआई ने जो श्री ग्रुप इंफ्रा है, उनकी जो कंपनीज हैं श्री इक्विपमेंट और श्री इंफ्रा, इनको सुपरसीड कर दिया है और नए एडमिनिस्ट्रेटर को नियुक्त किया है। इसका सीधा साधा मतलब ये है कि जो प्रमोटर्स थे जिनकी बातचीत चल रही थी बैंकों से जो कर्ज को रिस्ट्रक्चर करने के लिए, अब वो नहीं होगा। अब ये आईबीसी प्रोसीडिंग्स में जाएगा, मतलब एक नया बायर आएगा और जो भी प्रक्रिया होगी वो इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड के तहत होगी। मतलब ये है कि अब बैंक नई बोलियां मंगवाएंगे, नए खरीदार आ सकते हैं और जो आईबीसी के तहत प्रक्रिया है वो चलेगी। अभी तक आरबीआई ने हालांकि कंपनी को एनसीएलटी रेफर नहीं किया है, लेकिन हमारे सूत्रों के मुताबिक एक हफ्ते के अंदर ये प्रक्रिया शुरू हो सकती है। कुछ और नाम भी हो सकते हैं जो कि नए बोर्ड मेंबर के तौर पे कंपनी को ज्वाइन कर सकते हैं, जैसा कि नए एडमिनिस्ट्रेटर को ज्वाइन कराया है। तो मतलब बैंकों के लिए, मतलब ये जो तीस हज़ार करोड़ का जो कर्ज है उसका जो रिस्ट्रक्चरिंग है अब वो नहीं होगी। अब जो भी प्रक्रिया होगी वो आईबीसी के तहत होगी और एक नया खरीदार मिल सकता है श्री इक्विपमेंट और श्री इंफ्रा के लिए।
बिल्कुल, तो ये तो एक अहम खबर है, आरबीआई ने कड़ा कदम उठाया है, लेकिन अब इसका जो दूसरा पहलू है वो ये है कि जो बैंक्स हैं जिनका एक्सपोजर है यहाँ पर, उस पर भी नज़र रखनी पड़ेगी। डिम्पी।
बिल्कुल मिहिर, उसके अंदर क्या है ना कि करीब जैसे अंकुर भी बता रहे थे कि तीस हज़ार करोड़ रुपए का कर्ज है, उसमें दो हिस्से हैं, एक तो अट्ठाईस हज़ार करोड़ का बैंकिंग एक्सपोजर और अट्ठारह हज़ार का बॉन्ड्स वालों का भी है। हम्म। अब मामला अगर एनसीएलटी में जाता है तो आपको पता है कि प्रेफरेंशियल ऑर्डर पे पैसा दिया जाता है, पहले तो कोर्ट का पैसा दिया जाएगा, फिर धीरे धीरे जाके बैंक होल्डर्स का पैसा, बॉन्ड होल्डर्स का, फिर बाद में आएंगे इक्विटी वाले। बट फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ इसमें जो बैंकिंग एक्सपोजर है इसमें इंडियन बैंक करीब दो हज़ार करोड़ रुपए का एक्सपोजर रखता है, साथ ही साथ केनरा बैंक के अंदर भी करीब बारह सौ करोड़ और एक्सिस बैंक के पास करीब अट्ठाईस आठ सौ करोड़ रुपए का एक्सपोजर है। अब इसको देखना कैसे चाहिए कि बैंकिंग के लिए नुकसान का सौदा या फिर फायदा है, ये सारी की सारी चाबी ना मिहिर आरबीआई के पास है। आरबीआई कितनी जल्दी एनसीएलटी की प्रोसीडिंग्स को आगे बढ़ाता है और बढ़ाने के बाद कौन सा बड़ा बिडर आता है, क्योंकि अगर बड़ा बिडर आ गया तो आप ये समझ लीजिए कि इनके पैसे इनको बहुत जल्दी मिल जाएंगे। डीएचएफएल वाले केस में भी ये हुआ, चौंतीस हजार करोड़ रुपए बैंकों का फंसा हुआ था, जैसे ही थोड़ा भी एनसीएलटी के अंदर तेजी रुकेगी तो उनका पैसा आ गया। शुरुआती दौर पर क्योंकि मामला थोड़ा गंभीर हो गया तो इसलिए हो सकता है झटका लगे, लेकिन आने वाले दिनों में यही बैंक सबसे बड़े ट्रिगर बनने वाले हैं जब श्री के मैटर को रिजॉल्व किया जाएगा, क्योंकि एनसीएलटी की प्रोसीडिंग्स के लिए एडमिनिस्ट्रेटर भी बाकायदा रख दिया गया है। तो ये एक important point to be noted होगा। इंडियन बैंक सबसे ज्यादा आज रिएक्शन में मिहिर रहने वाला है।
बिल्कुल, चलिए, तो ये वो स्टॉक्स हैं जिस पर आपको नज़र रखनी चाहिए, लेकिन हाँ ये ज़रूर है कि ओवरऑल भी बाज़ार के लिए आज अगर आप देखें एसजीएक्स निफ्टी अब भी सौ से ज़्यादा अंक नीचे है और देखते हैं जब बाज़ार खुलेगा तो क्या दायरा बाज़ार ढूंढता है, लेकिन हाँ ये ज़रूर है कि कुछ एक स्टॉक्स जिस पर आपको नज़र रखनी चाहिए या फिर पैक जिस पर आपको नज़र रखनी चाहिए। कल भी आप देखें अगर जो तेज़ी बाज़ार में देखने को मिली थी उसमें केमिकल स्टॉक्स ने खुलकर हिस्सा लिया था और इंडेक्स के बाहर के जो स्टॉक्स हैं या फिर जो मिड कैप में है उन स्टॉक्स पर भी रुझान काफ़ी अच्छा देखने को मिला था। मुश्किल ये है कि अब आज जिस तरह के ट्रिगर्स हैं बाज़ार के लिए, क्या ये सस्टेन करेंगे या फिर गिव अप कर देंगे, वो देखना होगा। दूसरा जो मेटल स्टॉक्स है उसमें कल हमने सिलेक्टिवली बहुत अच्छा मोमेंटम देखा था। आप नालको जैसे स्टॉक्स को देखिए, वहाँ पर जो रुझान देखने को मिला था वो अपने आप में काफ़ी इंटरेस्टिंग था। तो ये कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं जिस पर नज़र रखनी चाहिए। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि आज बाज़ार खुलने के बाद थोड़ा सा वक्त आपको देना पड़ेगा कि एक बार निफ्टी थोड़ा सा स्टेबल हो, क्योंकि एस जी एक्स निफ्टी के जो संकेत हैं फिलहाल भले ही नेगेटिव हो, लेकिन कई बार भारतीय बाज़ार खुलने के बाद थोड़ा अलग रुख करते हैं, तो थोड़ा सा वक्त देने में कोई ज़्यादा गलती नहीं होगी। इनफैक्ट आप थोड़ा सा समय दें बाज़ार खुलने के बाद। लेकिन हाँ, फिलहाल एस जी एक्स निफ्टी जो है वो तो यही इंडिकेट कर रहा है कि एक लाल निशान में ओपनिंग, और इसमें ज़्यादा ताज्जुब होना भी नहीं चाहिए क्योंकि एशियन बाज़ार हमने शो की शुरुआत में जैसे कहा, बाकी जो एशियन इंडाइसेस हैं उन सब पर अगर आप देखें तो इस समय अच्छा खासा बिकवाली का दबाव बना हुआ है।
बिल्कुल, चलिए, तो ये तमाम सारे फैक्टर्स इन पर नजर होगी हमारी, सेक्टर्स, स्टॉक्स, कहाँ होगा एक्शन, और साथ ही अब से कुछ देर में हमारे साथ ET Now के मैनेजिंग एडिटर निकुंज डालमिया भी जुड़ेंगे, जो अपना नजरिया बताएंगे, अपना एनालिसिस बताएंगे कि वो ग्लोबल मार्केट्स के सिनेरियो को देखते हुए इंडियन इंडाइसेस को कहाँ देख रहे हैं और कौन से सेक्टर्स और स्पेसिफिकली कौन से स्टॉक्स हैं जहां पर आप एक्शन देख सकते हैं खबरों के दम पर। ये तमाम मुद्दों पर इस पर नजर होगी, जल्द निकुंज से भी जुड़ेंगे। लेकिन फिलहाल एक बार मिहिर, जैसे हम बात कर रहे थे, आपने ग्लोबल सिनेरियो हमें समझाएं, एक बहुत बड़ा कंसर्न जो है वो एनर्जी रिसोर्सेज का है। अब आगे आने वाले समय में आप देखिए विंटर्स बढ़ेंगी, ग्लोबली एनर्जी रिक्वायरमेंट की ज़रूरत और बढ़ेगी, डिमांड पेंटअप ही होगी। तो ये एक बड़ा कंसर्न नहीं है क्योंकि आप एनर्जी रिसोर्सेज के लिए अब ज़्यादा खर्च करेंगे क्योंकि डिमांड ज़्यादा है, तो ये एक और प्रेशर ही क्रिएट करेगा, चाहे आप गैस के प्राइसेस पे बोले, क्रूड ऑयल के प्राइसेस बोले।
जी हाँ, ये बात सही है, लेकिन ये टिपिकली थोड़ा सा लॉन्ग टर्म में प्ले होने वाला ट्रिगर है भारतीय बाज़ारों के लिए भी। इसे हम इस लिहाज से भी देख सकते हैं कि भारतीय इकोनॉमी में जिस तरह की रिकवरी इस समय देखने को मिल रही है, जो कि काफ़ी तेज़ है और उम्मीद है कि तेज़ रहेगी भी। कल इनफैक्ट कल भी जितने बड़े जानकार हमारे साथ जुड़े थे उन सब ने यही इंडिकेट किया कि इंडियन इकोनॉमी की रिकवरी काफ़ी तेज़ हो सकती है, तो ऑयल की डिमांड यहाँ से आगे और बढ़ेगी और एक हद से ज़्यादा फिर <laughs> अगर ये बढ़ जाता है तो ये जाहिर सी बात है कि एक नेगेटिव ट्रिगर बन सकता है बाज़ारों के लिए। लेकिन हाँ, कई बार ये भी होता है कि आ, क्योंकि इस समय भारत का जो स्ट्रैटेजिक रिजर्व मैनेजमेंट है वो काफ़ी अच्छा है और जब ये निचले लेवल पे चल रहा था तब काफ़ी कुछ स्टॉकअप किया भी गया है, तो आ, हो सकता है कि वो कुछ हद तक हमें एक कुशन दे दे। मेरे ख्याल से जो ज़्यादा नज़र रखनी चाहिए वो रखनी चाहिए दरअसल हमें डॉलर की मूवमेंट पर। लेकिन हमारे साथ अब निकुंज जुड़े हैं, उनसे बात करते हैं। निकुंज, मॉर्निंग टू you और बधाई हो, आज पहला market opening show ET Now Swadesh पर और आप हमारे साथ जुड़े हैं। ट्रिगर्स हालांकि बहुत अच्छे नहीं हैं, लेकिन ET Now की खासियत यही रही है कि ट्रिगर्स चाहे जैसे भी हो, हम हमेशा निवेशक के फायदे की बात करते हैं। निकुंज।
गुड मॉर्निंग मीर। जी हाँ, आज एक बड़ा दिन है। कल चैनल का हमने शुभारंभ करा था और आज मार्केट आवर का हम शुभारंभ करने वाले हैं। कल जब हमने चैनल का शुभारंभ करा था तो मैं बोलूँगा कि शेयर बाज़ार ने भी ET NOW Swadesh को एक प्रकार की सलामी दी और शेयर बाज़ार एक ऑल टाइम हाई पर बंद हुआ था। आज हो सकता है थोड़ी शेयर बाज़ार में नरमी ज़रूर रहे मिहिर, और मैं खास करके दर्शकों का ध्यान इस समय टेक सेल ऑफ जो हुआ है यूएस में उस पर निका उस उसकी तरफ ले जाना चाहूँगा। अगर आप देखिए तो यूएस टेक स्टॉक्स, भले ही वो फेसबुक हो या फिर अमेज़ॉन हो या फिर चिप बनाने वाली कंपनियां हो या फिर अलीबाबा हो, उनके अंदर करीब पाँच से पंद्रह परसेंट की गिरावट आई है। तो सबसे पहले तो आपको ये जानना है कि जो अगर यूएस टेक स्टॉक्स में सेल ऑफ आ रहा है तो उसका सीधा प्रभाव इंडिया में किन कंपनीज को पड़ेगा। तो इंडियन कंपनीज और यूएस टेक कंपनीज के अंदर कोई कोरिलेशन नहीं है। जो थोड़ी बहुत कंपनीज है जिनको आप कोरिलेट कर सकते हैं, इन्फो एज एक कंपनी है और जोमैटो एक दूसरी कंपनी है, बिकॉज इंडिया में फिनटेक नहीं है। तो नैस्डैक को लेकर के जो मंदी आई है वो यूएस टेक स्टॉक्स में, क्या वह मंदी इंडियन टेक स्टॉक्स में लंबी देर तक रहेगी? मुझे नहीं लगता है। मगर जो कच्चे तेल अर्थात क्रूड के दो दाम बढ़े हैं तो वो एक डेंजरस लेवल पर आ गए हैं। उस लेवल पर आपको अब क्रूड क्रूड और इंटरेस्ट रेट को आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं। इस हफ्ते दो खास बातें हैं मीर, एक तो टीसीएस के नंबर्स हैं और दूसरी क्रेडिट पॉलिसी। इन दोनों खास बातों की इंपॉर्टेंस ये है कि क्रेडिट पॉलिसी में इस समय में पता लगेगा कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के मन में क्या है, क्योंकि क्रूड के दाम बढ़ रहे हैं, कमोडिटी के दाम बढ़ रहे हैं, will they be more tolerant towards inflation. और टीसीएस देखिए एक गोल्ड स्टैंडर्ड कंपनी है, भारत की सबसे बड़ी आईटी कंपनी है। यह पहली कंपनी थी जिसने पेंडेमिक के में पीक में आके बोला था that all is well and things are looking up. तो टीसीएस हम ज़रूर जानना चाहेंगे कि इस समय जो इतनी आईटी सेक्टर के अंदर एट्रिशन हो रही है, इतनी जो इस समय टैलेंट को लेकर के क्रंच हो रहा है, उसको वो कैसे डाइजेस्ट कर रहे हैं। तो ये हफ्ता थोड़ा डिफरेंट रहेगा Mihir. Last week was all about China, global cues पे हम ज़्यादा फोकस कर रहे थे। This week will be all about local cues.
बिल्कुल, हाँ। और आपने ये इनफैक्ट काफ़ी अहम बात कही निकुंज की टीसीएस के नंबर्स, साथ ही जो आरबीआई की मीट है उस पर नज़र रहेगी और कुछ हद तक हो सकता है। इनफैक्ट आप शो में जुड़े उससे पहले भी हम यही बात कर रहे थे कि अगर बाज़ार दायरे में भी रहता है तो वो कोई बहुत ज़्यादा बुरा संकेत नहीं होगा इंडियन मार्केट्स के लिए। एटलीस्ट एक जो <clears throat> इनहेरेंट रेजिलियंस मार्केट की है वो अगर बरकरार रहती है, भले ही शॉर्ट टर्म में थोड़ा बहुत वॉलेटाइल रहे या फिर थोड़ा नेगेटिव बायस भी रहे, लेकिन फंडामेंटली आपको याद होगा कल भी हमने जितने बड़े निवेशकों से बात की, जानकारों से बात की, उनका सबका नज़रिया यही था कि इकोनॉमी के संकेत बहुत अच्छे हैं और इस तरह के अगर कोई ट्रिगर्स मिलते भी हैं तो उसमें सावधानी के साथ हमें मौके ढूंढने चाहिए निवेश के।
<clears throat> देखिए Mir, no bull market goes one way. हर बुल मार्केट में करेक्शन आता है, हर बुल मार्केट्स में शेकआउट होता है, हर बुल मार्केट्स में रोटेशन होता है। ये जो बुल मार्केट मार्च 2020 में चालू हुआ था, अप्रैल 2020 में जब हम वापस हम कोविड से रिकवर कर रहे थे, Share market में रिकवरी आ रही थी, उसके बाद हमने एक भी स्ट्रेट लाइन फॉल नहीं देखा है। Not even once in last 18-19 months markets have seen a correction of more than 5%। तो करेक्शन तो आएगा, कब आएगा यह बोलना बहुत मुश्किल है, मगर हम एक बुल मार्केट में हैं and the best way to participate in a bull market is simple. या तो आप जब थोड़ी ट्रेन डगमग, जब थोड़ी ट्रेन धीरी होती है, डगमगाती है, जब आपको लेना चाहिए, मगर आप अगर मार्केट को टाइम नहीं कर सकते हैं तो शेयर बाजार में बने रहिए। Maximum money Mir in the stock market is made when you are invested in the market, not when you are timing the market. Staying invested is the biggest thing which you will benefit in the bull market. तो अगर मैं व्यूअर्स को ये समझाना चाहूँ, अगर आप एक लंबी अवधि के इन्वेस्टर हैं तो 5-10 परसेंट, पंद्रह percent correction is par for course, वो कभी भी आ सकता है। मगर आप अगर एक ट्रेडर हैं, आप अगर शॉर्ट टर्म देखना चाहते हैं, जो कि कोई बुराई नहीं है, जस्ट लाइक सबका एक तरीका होता है, सबका एक रीज़न होता है स्टॉक मार्केट से जुड़े रहने का, तो हो सकता है इस समय बिकॉज नैस्डैक में गिरावट आई है, थोड़े संकेत जो मैक्रो इंडिकेटर आ रहा है इतने अच्छे नहीं है, हो सकता है कि कुछ शेयर बाजार के नरम दिन आने वाले दिनों में हो सकते हैं।
ठीक है, मॉर्निंग निकुंज, हमने आपसे जब भी बात की आपकी कन्विक्शन में क्लियरली ये इंडिकेट हुआ कि अगर एक किसी तरह की मीनिंगफुल करेक्शन इंडियन इंडाइसेस ने नहीं देखी है ग्लोबली एज कंपेयर टू करें तो, लेकिन फिलहाल अगर यहाँ कोई नरमी का रुख रहता है तो घबराना डरना नहीं है इन्वेस्टर्स को। अब अगर हम सेक्टर स्पेसिफिक बात करें, बैंकिंग स्पेस की अगर हम बात करें, थोड़ी देर पहले डिम्पी भी कह रहे थे कि पहला मेक और ब्रेक लेवल अगर कहीं से मिलेगा हमें तो अब बैंक, बैंक से मिलेगा। एचडीएफसी बैंक के जैसे कि हमने देखा सितंबर क्वार्टर के एडवांसेस, डिपॉजिट्स, इनमें दो, दोनों में ही बढ़ोतरी देखने को मिली है। ये क्या इंडिकेट करते हैं, कैसे देख रहे हैं आप बैंकिंग स्पेस को यहाँ से?
एचडीएफसी बैंक की स्पेसिफिक बात करते हैं प्रियंका, बिकॉज एचडीएफसी बैंक एक बड़ा बैंक है, इसकी लोन साइज जो है काफ़ी बड़ी है। अगर उस लार्ज बेस पर एचडीएफसी बैंक 15% की ग्रोथ की बात कर रहा है तो जाहिर है कि बैंक के bank is back in business. अगर हमारे व्यूअर्स रिकॉल करें तो एचडीएफसी बैंक ने जब अपने लास्ट क्वार्टर के नंबर्स दिए थे तो बैंक ने बोला था कि कोविड की सेकेंड वेव से उनको काफ़ी मार पड़ी है और उन्होंने business स्लो डाउन कर दिया है। मगर जिस प्रकार के जिस प्रकार के उन्होंने नंबर्स दिए हैं, एक बात पक्की है कि the bank is back in business and the retail demand is also coming back. So HDFC bank को आप एसबीआई से कंपेयर करें तो आप एक साल का चार्ट देखें या फिर आप छः महीने का चार्ट देखें, आप देखेंगे कि HDFC bank under perform कर रहा है स्टेट बैंक की तुलना में। तो मुझे लगता है कि जो अंडर परफॉर्मेंस है शायद ये अब करेक्ट हो सकता है। दूसरा, एचडीएफसी बैंक एक तरह का मैं बोलूँगा it is like a canary in a coal mine, एक प्रकार का you know संकेत देता है कि इकोनॉमी किस तरह से टर्न कर रही है, बिकॉज इनकी लार्ज क्रेडिट बुक है, इनकी लार्ज रिटेल बुक है। तो जो कोविड की जो सेकेंड मार पड़ी थी, मुझे लग रहा है कि वो एच डी एफ सी बैंक उससे निकल चुका है। मगर स्पेसिफिक थीम्स की अगर बात करें तो मैं दो स्टॉक्स पे अपने दर्शकों की नज़र दौड़ाना चाहूँगा। नंबर वन डीवीज़। डीवीज़ में कल एक बड़ा स्पाइक आया था और हम देख रहे हैं सन फार्मा किस प्रकार से आउट परफॉर्म कर रहा है और अरविंदो के अंदर चेंज ऑफ मैनेजमेंट हुआ है। तो फार्मा जो क्वार्टरली नंबर्स के बाद काफ़ी ज़ोर से गिरा था, इस बुल मार्केट के अंदर फार्मा एक ऐसा सेक्टर है जिसके अंदर 15 से 20 परसेंट करेक्शन देखने को मिला था। हो सकता है फार्मा का रुख अभी बदल रहा हो। डिवीज मार्केट लीडर है in terms of an out perform, अभी लीडर है in terms of out performance और सन फार्मा का साइज बड़ा है। जब हम देखते हैं कि जो बड़े दो तीन दिग्गज शेयर किसी भी सेक्टर के वापस आते हैं तो सेक्टर पे हमेशा नज़र रखनी चाहिए। So I will not be surprise that in coming days पैसा कुछ आईटी स्टॉक्स और कंज्यूमर स्टॉक्स से निकले और इस समय ऑटो और फार्मा जो पिटे हुए शेयर्स हैं शायद उनके अंदर दोबारा जाए। दूसरा एक क्षेत्र है जिस पे दोबारा नज़र रखिएगा, हॉस्पिटल्स, खास करके फोर्टिस, अपोलो। अगर फार्मा में तेज़ी आएगी तो जाहिर है इन शेयरों के अंदर भी लंबी तेज़ी आएगी।
निकुंज, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू वेरी मच. आज फिर से आपने वो सारी चीज़ें बहुत ही क्रिस्प होके बताई और साथ ही आपने ये बताया कि एक तो डिवीज, हॉस्पिटल्स, ऑटोस, ये थोड़ा सा ध्यान रखने वाला पॉजिटिव थिंकिंग के हिसाब से और आईटी कंज्यूमर्स के पैसा शिफ्ट हो सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच आज कार्यक्रम में फिर से जुड़ने के लिए सर, बहुत शुक्रिया, थैंक यू. आगे बढ़ते हैं, आप खबर वाले शेयर्स आपकी स्क्रीन पर रखते हैं और शरद दुबे मेरे साथ जुड़ चुके हैं। शरद बताइए कौन से खबर वाले शेयर्स हैं, इंपैक्ट भी बताते जाइएगा, पॉजिटिव नेगेटिव।
जी डिम्पी, तो सबसे पहले एचडीएफसी बैंक रहेगा फोकस में और निकुंज ने कहा था कि जो है एक, एक प्रेसिडेंट सेट करती है ये बैंक और इसके जो नतीजे हैं सितंबर के ऑपरेशनल नंबर्स उसके बात करें तो रिटेल पोर्टफोलियो जो था उन्हें बहुत एक अच्छा सहारा मिला ओवरऑल। अब देखा जाए तो आपके जो लोन है, रिटेल लो, लोन जो है ऑलमोस्ट तेरह प्रतिशत भागा और आपके जो डिपॉजिट है वो भी almost fourteen percent year on year basis पे बढ़े। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट नंबर मुझे लगा मेरे एनालिसिस में वो थी कमर्शियल और रूरल बैंकिंग की जो लोन ग्रोथ है वो 28 परसेंट भागी है। इंडिया याद रखिएगा, भारत पूरा एमएसएमई में भरे हुए हैं और अगर एमएसएमईज में इतने सारे रिटेल स्पेस में इतने लोन्स आ रहे हैं तो ओवरऑल जो है इकोनॉमी के जो जो व्हील्स हैं वो अच्छी तरह मूव करने लगी हैं और एक पॉजिटिव इंडिकेटर देखा जा रहा है। तो एक बहुत पॉजिटिव न्यूज़ सिर्फ एचडीएफसी बैंक के लिए नहीं है बट आपके बीएफएसआई स्पेस में भी एक अच्छी रब ऑफ इफेक्ट देखने मिल सकती है। और यही इफेक्ट जो है महिंद्रा finance के बारे में भी मैं बात कर लेता हूँ। उन्होंने भी अपनी सितंबर अपडेट की नंबर्स दिए हैं और डिसबर्समेंट्स में ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट का ग्रोथ देखने मिला और कलेक्शन एफिशिएंसी एक सौ प्रतिशत हो चुकी है। और एक अच्छे हार्वेस्ट और एक फेस्टिव सीजन के कारण जो Q three F Y twenty two है वो भी एक अच्छा एक्सपेक्टेशंस है कि उसमें अच्छा परफॉर्मेंस देखने मिलेगा। उसके अलावा इन्वेस्को और जी केस है जो एन सी एल टी में पाँच अक्टूबर में उनकी सुनवाई होगी और पी एन बी भी आज फोकस में रहेगा, क्योंकि आपकी जो मेट लाइफ है उन्होंने अपनी स्टेक बढ़ा दी है कंपनी में, पीएनबी मेट लाइफ इंश्योरेंस में, तो एक टाइप से एक पॉजिटिव मूवमेंट देखने मिलेगा। ऑलमोस्ट 15% स्टेक बढ़ा है और डील का साइज 1900 करोड़ तक है। मेटल स्पेस में बात करें तो ऑफकोर्स मेटल स्पेस में ओवरऑल रैली देखने को मिल रही है ब्रॉड बेस्ड में, और इनके जो ऑपरेशनल आंकड़े हैं, वेदांता और हिंदुस्तान जिंक के बारे में बात करूँगा, उनके भी जो क्यू टू नंबर्स हैं उनमें भी एक अच्छी इंप्रूवमेंट देखने मिली है। स्पेशली आपके एल्यूमिनियम आउटपुट वेदांता की में ऑलमोस्ट 21% का ग्रोथ देखने मिला और आपके जो माइंड मेटल है हिंदुस्तान जिंक की उनमें भी ऑलमोस्ट 4% का ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ग्रोथ देखने मिला। एक और एक आखिर स्टॉक है जो उसमें बल्क डील, एक लार्ज डील एक्सपेक्टेड है, जिसमें एक्सा जो है ऑलमोस्ट 3.6% स्टेक बेचेगी आईसीआईसीआई लोम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस में। ऑलमोस्ट 1.75 करोड़ शेयर्स है, जो शेयर्स के जो प्राइसिंग है ऑलमोस्ट 1498 से लेके 1576 रुपीज़ तक रहेगा। याद रखिए आईसीआईसीआई का ऑलमोस्ट 50% से ज़्यादा स्टेक है इस कंपनी में। तो डिम्पी ये शेयर्स रहेंगे हमारे ध्यान पे आज।
ठीक है, तो ये सारे के सारे शेयर्स पे आपको न्यूज़ न्यूज़ के साथ उसका इंपैक्ट भी आपको शरद बताते हुए एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं। ब्रेक के बाद अजीत मिश्रा मेरे साथ जुड़ जाएंगे रेलिगेयर सिक्योरिटी से, उनसे करेंगे बातचीत और बताएंगे आज के ट्रेडिंग कॉल्स। एक छोटे से ब्रेक पर लौट रहे हैं।